घने जंगल के मध्य में एक शांत घास का मैदान बसा हुआ था, जहां पत्तों की फुसफुसाहट पक्षियों के गीतों के साथ घुल मिल जाती थी। यहाँ राजसी नागिनों का एक परिवार शांति से रहता था, उनके तराजू सूरज की रोशनी में चमक रहे थे। उनमें सूर्या नाम की एक युवा nagin भी थी, जिसकी आंखों में युवावस्था की मासूमियत और जंगली की जिज्ञासा झलकती थी। एक दुर्भाग्यपूर्ण दिन शांतिपूर्ण इलाके में त्रासदी आ गई। जैसे ही सूर्या जंगल के किनारे खेल रही थी, उसने पेड़ों के बीच से अपने माता पिता की तीव्र चीखें सुनी। अपनी मांद की ओर वापस दौड़ते हुए वह डरावने दृश्य में पहुंची। उसके माता पिता बेजान पड़े थे, उनके शरीर पीड़ा में विकृत हो गए थे। सूर्या के दिल को सदमा और दुख ने घेर लिया क्योंकि उसे एहसास हुआ कि उसकी दुनिया एक पल में उजड़ गई है। अराजकता के बीच सूर्या ने झाड़ियों में गायब हो रही एक छायादार आकृति की झलक देखी, जो अपने पीछे केवल विश्वासघात और मृत्यु की दुर्गंध छोड़ रही थी। आंसुओं से बहते हुए सूर्या ने अपने माता पिता की असामयिक मृत्यु का बदला लेने, अपराधी का पता लगाने और उन्हें न्याय दिलाने की कसम खाई, चाहे कोई भी कीमत चुकानी पड़े। जैसे ही सूर्या प्रतिशोध की तलाश में निकली, दिन हफ्तों में बदल गए और सप्ताह महीनों में बदल गए। वह उस छायादार व्यक्ति द्वारा छोड़े गए धुंधले निशान का अनुसरण करते हुए, जिसने उसके परिवार को उससे चुरा लिया था, जंगल के विशाल विस्तार को पार किया। रास्ते में उसे असंख्य खतरों का सामना करना पड़ा, चालाक शिकारियों से लेकर विश्वासघाती इलाके तक, लेकिन कोई भी चीज उसे उसके उद्देश्य से नहीं डिगा सकी। जैसे जैसे वह जंगल के बीचों बीच गहराई तक यात्रा करती गई, सूर्या का संकल्प और मजबूत होता गया। उसने अपनी इंद्रियों को निखारा, अपनी प्रवृत्ति को तेज किया और युद्ध और छिपने की प्राचीन कला में महारत हासिल की। और हर गुजरते दिन के साथ वह अपने माता पिता की हत्या के पीछे की सच्चाई को उजागर करने के करीब आ गई, उस अंधेरे का सामना करने लगी जिसने उसके जीवन पर अपनी छाया डाल दी थी। एक चांदनी रात में जब सूर्य झाड़ियों के बीच से गुजर रहा था, उसकी नज़र चांदी की रोशनी में नहाए हुए एक जंगल पर पड़ी। वहां उसने खुद को एक अकेले व्यक्ति के सामने पाया, एक युवा लड़की जिसकी आंखें आधी रात की तरह काली थीं और उसकी निगाहें सितारों की तरह चुभ रही थीं। अपनी प्रारंभिक आशंका के बावजूद सूर्या को लड़की में एक दयालु भावना महसूस हुई, रात की ठंडक के बीच गर्माहट की एक झलक। खुद को Maya के रूप में पेश करते हुए लड़की ने सूर्या का अपने साधारण निवास जंगल के किनारे स्थित एक आरामदायक झोपड़ी में स्वागत किया। सुगंधित चाय के कप और दूर देशों की कहानियों के बीच सूर्या को Maya की संगति में सांत्वना मिली, उसके प्रतिशोध की निरंतर खोज से राहत मिली। और जैसे जैसे दिन हफ्तों में बदल गए, उनकी दोस्ती परवान चढ़ी, ऐसे बंधन बने जो प्रजातियों और भाग्य की सीमाओं को पार कर गए।
जैसे जैसे सूर्या ने माया की दुनिया में गहराई से प्रवेश किया, उसने ऐसे रहस्यों को उजागर किया जिसने उसके अस्तित्व की नींव को हिलाकर रख दिया। उसे माया के परेशान अतीत के बारे में पता चला, उसने जो कठिनाइयां सहन की थीं और भय और उत्पीड़न से शासित दुनिया में जीवित रहने के लिए उसने जो बलिदान दिए थे। और विश्वासघात और धोखे की फुसफुसाहट के बीच सूर्या को एक परिचित उपस्थिति का एहसास हुआ, उसके अतीत की एक छाया, अंधेरे में छिपी हुई, हमला करने की प्रतीक्षा में। तात्कालिकता की एक नई भावना से प्रेरित होकर सूर्या ने माया का सामना किया और उन सवालों के जवाब मांगे जो उसे इतने लंबे समय से परेशान कर रहे थे। और जैसे ही माया की नज़र उससे मिली, सूर्या ने उसकी आंखों में सच्चाई को प्रतिबिंबित होते देखा, वह सच्चाई जो उसे इतने लंबे समय से छुपा रही थी, वह सच्चाई जो वह सब कुछ बदल देगी जो उसने सोचा था कि वह अपने और अपनी दुनिया के बारे में जानती थी। आखिरकार पहेली के टुकड़े सही जगह पर आ गए। सूर्या ने अपनी यात्रा के अंतिम चरण की शुरुआत की, एक यात्रा जो उसे अंधेरे के दिल तक ले जाएगी, उन राक्षसों का सामना करने के लिए जिन्होंने उसके सपनों को सताया था और उसके क्रोध को बढ़ाया था। माया के साथ उसने जंगल के खतरों का सामना किया, अपने डर का डटकर सामना किया और उस नियति को गले लगाया जो उसका इंतजार कर रही थी। और जैसे ही वे अपने रास्ते के अंत तक पहुंचे, सूर्या ने खुद को उस व्यक्ति के सामने पाया जिसने उसे धोखा दिया था, जिसने उससे उसके परिवार और उसकी मासूमियत को लूट लिया था। लेकिन जिस प्रतिशोधी सांप की उसने अपेक्षा की थी, उसके बजाय उसने केवल एक टूटी हुई आत्मा देखी, एक आत्मा जो अपराध और पश्चाताप से भस्म हो गई थी, एक आत्मा जो मुक्ति के लिए तरस रही थी। उस पल में सूर्या को एहसास हुआ कि प्रतिशोध इसका उत्तर नहीं है, सच्चा न्याय रक्तपात में नहीं, बल्कि क्षमा और मेलमिलाप में है। और जैसे ही उसने अपने पूर्व दुश्मन की ओर अपना हाथ बढ़ाया, उसे अपने कंधों से अतीत का भार उतरता हुआ महसूस हुआ, जिसकी जगह शांति और समझ की भावना ने ले ली। जैसे ही सूरज क्षितिज पर डूबा, जंगल पर अपनी सुनहरी चमक बिखेरते हुए सूर्य और माया एक साथ खड़े हो गए, उनके दिल दोस्ती और एकजुटता में एकजुट हो गए। और जब उन्होंने अपने आसपास की दुनिया की सुंदरता को देखा, तो उन्हें पता चला कि उनकी यात्रा अभी खत्म नहीं हुई है, नए रोमांच उनका इंतजार कर रहे हैं और नई चुनौतियां उनके संकल्प की परीक्षा लेंगी। लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि भविष्य में क्या होगा, वे भाग्य के बंधन और कल के वादे से बंधी दयालु आत्माओं के रूप में एक साथ इसका सामना करेंगे। क्योंकि अंत में यह गंतव्य नहीं था जो मायने रखता था, बल्कि यात्रा ही थी, वह यात्रा जिसने उन्हें एक साथ लाया था और एक ऐसा बंधन बनाया था जो अनंत काल तक बना रहेगा।